khatron ke khiladi Season 14 के अंदर जब यहाँ पर asim riaz फिसलता हुआ नजर आया तो कोशिश तो यहाँ पर की यहाँ पर कि एक मौका Rohit Shetty दे दे, बट यहाँ पर कुछ कंटेस्टेंट को यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा जेलस हुआ और उसकी वजह से यहाँ पर जो है वो रोकते भी हुए नजर आए Rohit Shetty को। लेकिन फिर Rohit Shetty ने क्या सुनाया अपना फैसला और किस तरह से भड़के उन पे, बताते हैं पूरी बात। छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी, वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा कि आपके फेवरेट कंटेस्टेंट कौन है khatron ke khiladi Season 14 के अंदर। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर जो चीज़ें हो रही है उसके लिए आपका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है। दरअसल यहाँ पर जो है हमने देख लिया पहले ही एपिसोड के अंदर कि ये वाला पूरा का पूरा सीजन जो है वो टसन और टीआरपी से भरा हुआ रहने वाला है, क्योंकि बेसिकली दोस्तों जो कंटेस्टेंट आए हुए हैं वो अपने अपने सीजन में बिग बॉस के अंदर महारथी रह चुके हैं और हमने देखा है उसको कि वो किस तरह की हरकतें करते हैं। अब वो आप लोग सब बेहतर जानते होंगे क्योंकि ऑडियंस ने उनको बेसिकली बहुत भरपूर सपोर्ट किया था, वोट किया था और इसकी वजह से उनको इतना ज़्यादा सपोर्ट भी मिला था। बट दोस्तों अभी आपको बता दूं कि यहाँ पर होता क्या है। दरअसल दोस्तों यहाँ पर जब asim riaz को फियर फंदा मिलता है तो ऑब्वियस सी बात है उनको यहाँ पर कुछ स्टंट को फिर से दोबारा करना होगा। अब दोस्तों जब यहाँ पर asim riaz वो स्टंट को कर रहा होता है तब यहाँ पर दोस्तों वो एक बार फिसल जाता है बेसिकली, और वो भी गलत गाइडेंस की वजह से। कैसे होता है वो मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया है, आप देख लीजिएगा। दरअसल दोस्तों लेकिन वहाँ जब वो फिसलता है तो अपनी गलती की वजह से फिसलता नहीं और एक गलत गाइडेंस की वजह से फिसलता है, इसलिए यहाँ पर कहीं ना कहीं Rohit Shetty को लगता है कि उनको एक मौका और मिलना चाहिए और इसकी वजह से Rohit Shetty जो उनको यहाँ पर आ, सही से गाइड करते हैं और उसको बोलते भी हैं कि तुम्हें एक और मौका दिया जाएगा और एक्स्ट्रा यहाँ पे जो है कुछ देर के लिए होल्ड भी किया जाता है इस स्टंट को ताकि वो अपने सही पोजीशन पर आ सके। दोस्तों अब यहाँ पर अगर बात कर लें कि इंसाफ के नज़रिए से देखा जाए तो ये एकदम सही है, बट दोस्तों ये देखने के बाद जो है काफ़ी लोग यहाँ पर जेलस होते हुए नजर आए और खास करके शालीन जो यहाँ पर थोड़ा होशियारी दिखाते हुए नजर आया और काफ़ी जेलस था, निमृत भी उसको सपोर्ट करते हुए नजर आ रही थी कदम से कदम मिला करके। बट दोस्तों ये चीज़ जो है दोनों को ही गलत लगी, एक तो अभिषेक भी इस चीज़ का खिलाफ गया और साथ ही साथ यहाँ पर दोस्तों जो है Rohit Shetty वो दोस्तों भड़क गए। Rohit Shetty बोलते हुए नजर आए कि ये मेरा शो है और मुझे फैसला करने दो कि मुझे क्या करना है, तुम लोग मुझे सिखाओ मत, मैं ये चीज़ जो है चौदह साल से कर रहा हूँ और मैंने उससे ज़्यादा बेहतर तरीके से मुझसे ज़्यादा बेहतर तरीके से तुम लोगों ने ये चीज़ें को नहीं देखा होगा, तो मुझे मत सिखाओ कि मुझे किस तरह से चीज़ें करनी है इस शो के अंदर। जिसके बाद दोस्तों दोनों का दोनों का मुँह जो है वो बना हुआ रह जाता है। बेसिकली यहाँ पर जो है शालीन का भी ट्राई एकदम बकवास जाता है, वो भड़काने की कोशिश करना या फिर जो डिसीजन यहाँ पर Rohit Shetty लेते हैं उसको यहाँ पर ओवरटर्न करने का जो कोशिश रहता है निमृत और शालीन का, वो दोनों ही खत्म कर देते हैं। दोस्तों आपका क्या रिएक्शन इस पर कमेंट करके जरूर बताइए कि आप किसको सपोर्ट कर रहे हैं इस सीजन।